हेलो गाइज मैं उठ चुका हूँ जस्ट दस मिन पहले अभी टाइम हुआ है साड़े साथ हाँ साड़े साथ हो चुके है और फेले फिलाल जल्दी उड़िया हूँ आठ बजे से पहले मैं उठता नहीं हूँ क्यों कि भी लॉक्डाउन में थोड़ा ऐसे चल रहा है तो आठ बचने वाले हैं अब चाई बना दी होगी ममी ने तो जाते हैं हाथ मों दोते हैं और चाई पीएंगे और चट पर जाएंगे क्योंकि मौसम आज बहुत अच्छा हो रखा है तो उसके बारे में भी बात करेंगे चलिए चलते हैं और मैं मिलता हूँ आपको थोड़ी दे निकला और भार जाके देखा तो जट पर बारिश आरहे है जर्व यह नहीं को बता कि मौसम अच्छा हो रखगा आपको छट प्लील मौसम अच्छा हो रका है तो पहले आपको थोड़ा सा नजारे दिखा देता हूं में जाई हो पीने जाओं तो बारिश हो हुग और हमारा सॉलर भी कम चका चक साफ हो गया है तो बादिश अच्छी हो रही है राजबर से हो रही थी शायद कि बहुत जादा थंड भी थी देखिए आप बहुत अच्छा हो रखा है तो अब हम चलते हैं नेचे जाते हैं जाते हैं चलिए हम जाते हैं देखते हैं चाई बन गई यह नहीं है तो भाई साइनली चाई बन चुकी है और मैं अब लेके जा रहा हूं चाई अपने लिए और मेरे दादाजे के लिए जो कि बीट करने चाही का दो गरें दोस्तु ओंदर आढखा देज को है सिंगहां उस्ते दे कि पासीद्व ही लिख कहते हैं говоря पासीन और वरह वर्वा बिटाओ है आपने भी तर राइज मैं अपनी चाई अगो उपर लेके जा रहा हूं तो चलते हैं चट पे क्योंकि मॉशन मच्छा हो रहा है और दर्मगरम चाई के साथ बहुत मज़ा आता है मैंने माइक नहीं लगा रखा है तो आवाज तोड़ी आपको धीरे आ सकती है गेट खोले कैसे हाथ तो दुनों रेस्ट है तो मोबाइल को रखते हैं नीचे फिर गेट खोलते हैं तो फाइनली गाईज हम आगे हैं चट पे हलकी हलकी बारिश हो रही है क्योंकि राजस्तान म अने वाला है तो तुफान आने से पहले जो हलकी बारिश हो रही है तो अब हम चाई पी लेते हैं जो की गर्म है अभी तक थन्डी नीजाए तक हम खाएंगे खारी दिसकित और आप सभी क्या कर रहे हैं गुजरात और उंबई में बहुत अबस्ता है हुआ है बारिश हो रही है कर दो दो अब है कि थन्डे मौशन में चाई पीने का बहुत ज़्यादा मज़ा है तो कि गर्मा गर्म चाई अभी अब हो सकती है चल्दी में थन्डे मौशन में है आप पो दिखाता हूं में बारिश कैसी हो रही है और कैसा नजार लग रहा है हमारे दर का कि तो है जैसे मैंने बे कैमरा ओन किया तो बारिश स्टेज हो दई है और यह देखिए दोस्तों हमारे जोदपुर का फॉर्ट है चारो तरफ पहाड़ है पहार और मौसम बहुत रंगीन हो रखा है साथ में हल्की बारिश और मस्क मौसम हो गया पुचुन करके दिख रटा कि बहुत कि शांदार है तो आप गूम में फिरूर आ सकते हैं तो तो लोगोस को बारिश स्टेज हो रही है अपको मुझे नीचे जाना पड़ेगा तो अगर मैं गिला हो गया तो अभी कोरना के टाइम में बीमार भी नहीं होना है तो हम जाते हैं अब आप नीचे काई खत जाएंगे नहाएंगे और मैं आपको मिलता हूं अब नहाने के बाद तो फाइनली गाईज हम नहा के आचुके हैं बिल्कुल तेया और ये गर्विद भी आ चुका है और दोस्तों रूम सारा बिक्रा हुआ पड़ा है अभी इसको सैट करेंगे अच्छे से क्योंकि नहा के सारे कपड़े वगया फैक के हम नहाने चले गए थी और गर्विद चाहिद पी लिया है अब व्लॉग मैं सुबह से बना रहा हूं तो अब कल आपका व्लॉग का नमर आएगा क्योंकि दोस्तों हम सोच रहे हैं कि डैली हम ब्लॉग बनाएंगे आपके लिए तो 360 देज में हम 360 व्लॉग बनाने की कोशिश आपके लिए करेंगे 365 देज होते हैं एक साल में 365 डेज में 365 व्लॉग मेरे को सब पता है तो अपना काम का है तो गाईज हम अच्छे अच्छे व्लॉग आपके लिए और भी लाते रहेंगे साथ मैं घर्वित है मैं हूं और भी हमारी व्लॉग आपको कैसा लगा और वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए चैनल पर पहली बारा तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और को यह आप सजेशन देना चाते है व्लॉग के बारे में कुछ जानकरी तो कमेंड में जरूर बताइएगा शेयर कर सकते हैं उन झाल